हेलो फ्रेंड, मैं हूँ शालिनी ghar ke khane में आपका स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ भोले बाबा का चूरमा हमें कैसे बनाना चाहिए। उसके लिए मैंने आटा ले लिया है। जितना मैंने आटा लिया है उस, उससे आधा मैंने देसी घी ले लिया है। देसी घी शुद्ध गाय का होना चाहिए और नहीं मिले तो हम ये भी ले सकते हैं। तो मैंने ये आधी कटोरी घी ले लिया है और एक कटोरी मैंने आटा ले लिया। इस घी को खूब अच्छी तरह मिला लेंगे। ये हम प्रसाद भोले बाबा को सोलह सोमवार व्रत भोले बाबा पर जो चूरमा चढ़ता है वो आज तैयार करेंगे। इस तरह मैंने आटे में घी लगा लिया। मुट्ठी हमारी खूब अच्छी बन रही है। घी इतना हमें मिलाना है और पानी हमें थोड़ा लगाना है। अब इसी तरह मैं थोड़े थोड़े पानी डालकर और एक सख्त आटा गूंद कर तैयार करूँगी। ये हमें आटा सख्त ही गूंदना है क्यों हमारा प्रसाद जब बच जाता है तो हम उसे उठाकर स्टोर करके भी रख सकते हैं। इससे हमारा प्रसाद बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। आप कितने दिन रखे रहें। अब मैं इसे दो मिनट रेस्ट कराऊँगी। आटे को हमने रेस्ट करा दिया है। अब आटा हम फिर गूंद लेंगे। इसे खूब टाइट हाथ से थोड़ा चिकना कर लेंगे। ये ज़्यादा सख्त है तो ज़्यादा तो चिकना होगा नहीं, फिर भी जितना हो जाएगा हम उतना इसे मेल कर तैयार कर लेंगे। अब जब हम प्रसाद बना रहे हैं तो हम भोले बाबा का प्रसाद बनाकर तैयार कर रहे हैं तो मन ही मन हमें भोले बाबा का सुमरन करना चाहिए, तभी प्रसाद हमारा अच्छी तरह बनकर तैयार होगा। अब इस तरह मैं इसे हाथ से कुछ बढ़ा लूँगी, उसके बाद बेलना शुरू कर दूँगी। अब मैं इसे बेलूँगी। ये थोड़े ताकत से ही हमें बेलना पड़ेगा कि हमने टाइट आटा गूंदा है और मुलायम होता तो ये फटाफट बेल जाता। अब इस तरह मैं इसकी रोटी बना लूँगी। हमें रोटी से आज चूरमा नहीं बनाएंगे, ये हम मैंने अलग तरीके से बनाया है। जो हम भोले बाबा पर चूरमा के लड्डू और चूरमा चढ़ता है, आज वो मैंने प्रसाद बनाया है। अब इसको मैंने बेल लिया है, ये हमें थोड़ा मोटा ही बेलना है। अब इस तरह हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये पूरा मैंने देसी घी में ही बनाया है। अब इस तरह हम इसकी कटिंग दे देंगे। फिर अभी मैं आपको दिखाती हूँ हमें कितनी मोटी रोटी बेलकर तैयार करनी है। अब इस तरह मैं सारे टुकड़े इन पर रख लूँगी।
अब देखो, इतनी बड़ी, इतनी मोटी हमें रोटी बेलकर तैयार करनी है। इधर मैंने घी लगा दिया है कढ़ाई में घी भी हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं सारे पीस छोड़ दूँगी। गैस का आप ध्यान रखें, गैस आप लो ही रखें। बहुत अच्छा चूरमा बनकर तैयार होगा, जो नहीं ख़राब होगा और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट बनेगा। भोले बाबा को हमें खूब अच्छा प्रसाद बनाकर तैयार करेंगे आज। हम सावन में चूरमा चढ़ता है और इधर फागुन में शिवरात्रि आती है तो भी हम चूरमा के लड्डू और सोलह सोमवार हैं। जितने भी भोले बाबा के व्रत हैं उनमें चूरमा के लड्डू बनाओ, चूरमा बनाकर बाबा को अति प्रिय है भोले बाबा को चूरमा। तो मैंने आज ये वीडियो बनाकर डाली है। आप वीडियो पूरी देखें, स्किप बिल्कुल ना करें। और ये मेरा सिककर तैयार हो गया। अब हम इसे हल्का सा निचोड़ लेंगे और इसी तरह सारा सेक कर फिर आपको दिखाते हैं। ये मेरा सारा सिक गया है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और हम बीच बीच में इसके टुकड़े कर लेंगे, जिससे हमारा जल्दी ठंडा हो जाए। इस तरह मैंने अब इसके टुकड़े बना लिए हैं। अब हम एक मिक्सी जार ले लेंगे और उसमें हम डालकर इन्हें पीस लेंगे। अभी मैं आपको दिखाऊँगी चूरमा हमारा पिसकर तैयार है। इस तरह का चूरमा भोले बाबा पर चढ़ता है तो मैंने वो ही बनाकर तैयार कर लिया। अब हमने एक कटोरी आटा लिया था तो आधी कटोरी मैंने ये पिसी हुई चीनी ली है। अब इसे हम अच्छी तरह मिला लेंगे। हम इसे गरम गरम में बिल्कुल नहीं मिलाएँगे, नहीं तो हमारी चीनी मेल्ट होने लगेगी। अब ये मैंने ठंडा करके अब इसमें मैंने मिला ली है और चूरमा बनकर तैयार है। अब मैं इसमें जो भी आप मेरे पास ड्राई फ्रूट है, आपके पास जो भी है वो इसमें मिलाकर तैयार कर ले। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलो चलते हैं, कल हम आपसे फिर मिलेंगे।